Hello and welcome to Dynamic Science Lectures. और एमएससी की इस Classical Mechanics की इस लेक्चर सीरीज़ में आज हमारा एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है और टॉपिक का नाम है Lagrange equations. Lagrange equations equations from D'Alembert's principle, from D'Alembert's principle. ठीक है, ये जो लैग्रांज इक्वेशन, इसको हम इक्वेशन ऑफ मोशन भी कहते हैं, ये इक्वेशन, अ, अभी हम D'Alembert's principle से डेराइव करने वाले हैं। और इसी लैग्रांज इक्वेशन को, जो सेम लैग्रांज इक्वेशन है जिसको इक्वेशन ऑफ मोशन कहते हैं, उसको हम, अ, हैमिल्टन्स प्रिंसिपल से भी डेराइव कर सकते हैं। और जो सही बताऊं तो एक्चुअल मेथड वही है, वो भी है और ये भी है, है ना। दोनों मेथड से हमारे पास सेम इक्वेशन आती है। उसका जो कॉन्सेप्ट है वो अलग है, हैमिल्टन्स प्रिंसिपल का कॉन्सेप्ट अलग है, वो आपके एक्शन के ऊपर, अ, डिपेंडेंट है। जो आपने फर्स्ट लेक्चर में बात किया था कि किसी प्रॉब्लम के लिए एक्शन जो है वो एक्सट्रीमम रहता है, वो उसके ऊपर बेस्ड है। जबकि ये जो डीएल, ये जो, अ, हम डिराइव करेंगे वो D'Alembert's principle के ऊपर बेस्ड है, है ना। हमने D'Alembert's principle के लिए बात की थी कि आपके पास कोई भी एक सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स है, है ना, उस पर्टिकुलर सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स के लिए summation over I equal to जितने भी particles, suppose that N particles हैं, तो उनके लिए F I minus P I dot, इनका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, डेल्टा आर आई के साथ, वो कितना होता है, जीरो होता है। ये आपका D'Alembert's principle था, है ना। अ, ये जो प्रिंसिपल वो आपके virtual principle of virtual work से आया है, है ना। अब यहाँ पे एक बात ध्यान रखेंगे कि ये जो फोर्स है वो आपका अप्लाइड फोर्स है, ये जो फोर्स है अप्लाइड फोर्स है, और ये जो कंडीशन है वो आपका आता है डायनेमिक इक्विलिब्रियम में, है ना। सिस्टम आपका मूव कर रहा है, स्टिल मूव कर रहा है, लेकिन वो एक डायनेमिक इक्विलिब्रियम में है, किसके अंडर, ये force plus some reverse effective force. और ये जो फोर्स है वो हमने टोटल फोर्स लिया था, उस टोटल फोर्स में आपका अप्लाइड फोर्स प्लस में फोर्स ऑफ कंस्ट्रेंट दोनों ऐड थे, है ना। इसके अंदर जो कंडीशन है, अब एक बात ध्यान रखना, इसके अंदर एक कंडीशन है हमारे पास। कंडीशन क्या है कि summation over I equal to one to N, मतलब सभी पार्टिकल्स का F force of constraint on ith particle dot delta R I, वो क्या था, जीरो है, है ना। ये एक पार्टिकल के लिए force of constraint dot delta R I, delta R I क्या है, हमें, अ, जो वर्चुअल डिस्प्लेसमेंट है वो है, है ना। तो एक पार्टिकल के लिए ये निकालते तो उसका जो समेशन है पूरे सिस्टम का, सिस्टम के हर पार्टिकल के लिए, और जो फोर्स ऑफ कंस्ट्रेंट है, है ना, उसका डॉट प्रोडक्ट वर्चुअल डिस्प्लेसमेंट के साथ वो क्या होता है, जीरो होता है।
ठीक है, अ, ये हमारे पास कंडीशन है, इसके अंदर ये इन्वॉल्व है, ये आप ध्यान रखेंगे, है ना। हम वही, इसका मतलब क्या है, हम वही फोर्स ऑफ कंस्ट्रेंट कंसीडर कर रहे हैं, है ना, जिनके लिए जो summation of total virtual work है वो जीरो है। समझ पा रहे हो? ये भी पॉसिबल है कि हम कोई एक फोर्स ऑफ कंस्ट्रेंट है, है ना, जैसे हमने, अ, पिछले, अ, लेक्चर में हमने एग्जाम्पल लिया था कि ये मान लो आपके पास कोई एक सिस्टम है, है ना, ये सिस्टम है, ये मास एम वन है, ये दूसरा मास एम टू है ना, तो ये जो डिस्प्लेस होता है यहाँ से, है ना, ये जो भी हमने छोटा सा डिस्प्लेसमेंट लिया था और वहाँ पे ये टेंशन इस डायरेक्शन में था और इसका डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में था, तो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में थे, तो ये वर्क कर रहा था, ये भी वर्क कर रहा था, लेकिन जो इनका जो समेशन है वो ज़ीरो था, है ना। तो ये हमारे पास कंडीशन इन्वॉल्व है, तो ये आप बात ध्यान रखोगे, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि हमें क्या करना है, हमें इक्वेशन ऑफ मोशन निकालनी है। ये जो इक्वेशन ऑफ मोशन है वो आपका अलग-अलग तरह के जो, अ, सिस्टम होते हैं, अलग-अलग तरह के सिस्टम मतलब अलग-अलग तरह के, अ, फोर्स ऑफ कंस्ट्रेंट उसके अंदर लगेंगे और कहेंगे कि, अ, डिफरेंट सिस्टम्स, अभी की आगे बात करें कौन-कौन से सिस्टम है, तो <clears throat> उनको हम सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं किसकी, किसका यूज़ करके, Lagrange equation of motion use करके, और वो हम आज डिराइव करने वाले हैं। और आगे आने वाले क्लासेस में हम, आ, उन्हीं प्रॉब्लम्स की बात करेंगे, अलग-अलग वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स की बात करेंगे जो, आ, कहें तो न्यूटन इक्वेशन से सॉल्व करना मुश्किल होती है, ठीक है। हाँ, इसके लिए हम क्या कंसीडर करने वाले हैं सबसे पहले, it's okay, it's okay, ये हम रहने देते हैं साइड में। क्या है, कोई भी एक सिस्टम ऑफ पार्टिकल है हमारे पास, ठीक है। सिस्टम के तौर पर हमने क्या ले लिया कि सपोज that ये रिजिड सपोर्ट है, ये हमने स्प्रिंग लगा दी, एक हमारे पास एक मास एम वन हो गया, फिर उससे हमने दूसरी स्प्रिंग लगा दी, ये मास एम टू हो गया, फिर तीसरी स्प्रिंग, इस तरह से बहुत सारी हमने मास जोड़ दिए, है ना। तो ये हमारे पास एक पार्टिकल है, फिर दूसरा पार्टिकल, फिर मान लो इससे कनेक्ट है तीसरा पार्टिकल, इस तरह से बहुत सारे पार्टिकल कनेक्टेड है। तो हमारे पास टोटल कितने एन पार्टिकल है इस सिस्टम में, है ना। तो एक टाइप का सिस्टम है, एन पार्टिकल्स है। हाँ, अब ये बताओ, एक पार्टिकल की पोजीशन बताने के लिए, एक पार्टिकल की पोजीशन बताने के लिए हमें जो नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट, कौन से इंडिपेंडेंट नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट, कितने की रिक्वायरमेंट होगी? सपोज that हमें एन कोऑर्डिनेट की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अ, मान लो इस, ये आपका पार्टिकल, ये, अ, अगर वन डायमेंशनल मोशन कर रहा है तो एक कोऑर्डिनेट, टू डायमेंशनल कर रहा है तो टू कोऑर्डिनेट, इस तरह से हमने बात कर रखी है। तो अगर एन डायमेंशनल में है तो एन कोऑर्डिनेट हो जाएंगे सीधा सा, जो कंस्ट्रेंट लग रहे हैं उस वजह से कोई कोऑर्डिनेट कम हो जाएगा, that's okay. लेकिन अभी के लिए हम क्या लेके चल रहे हैं कि इस एक पार्टिकल की पोजीशन बताने के लिए, या फिर हम ज़्यादा टेक्निकल हुए तो कॉन्फ़िगरेशन स्पेस को डिफाइन करने के लिए कि ये फोर्स ऑफ कंस्ट्रेंट को फॉलो करते हुए किस तरह का मोशन करेगा और उस मोशन को बताने के लिए कितने इंडिपेंडेंट नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट की ज़रूरत है, वो हम कह देते हैं एन कोऑर्डिनेट की ज़रूरत है। ठीक है, तो इस पार्टिकल का जो पोजीशन है वो क्या हो जाएगा हमारे पास, आर वन वेक्टर। इस रेफरेंस के रिस्पेक्ट में इसका जो पोजीशन है वो क्या हो जाएगा, आर वन वेक्टर। वो आर वन वेक्टर किसका, किसका हमारे पास फंक्शन होगा, जो इसके क्या है जनरलाइज कोऑर्डिनेट्स, जो इंडिपेंडेंट नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट है एन। तो क्यू वन, क्यू टू और अप टू क्यू के और क्यू एन हमने मान लिए। ठीक है, और पॉसिबली टाइम, पॉसिबली टाइम हो सकता है कि ये पोजीशन टाइम के साथ बदल रही है, है ना, तो ये टाइम का क्या है, एक्सप्लिसिट फंक्शन है। वैसे ही हम क्या लिखेंगे, दूसरे पार्टिकल के लिए लिखेंगे are to vector. तो are to vector भी क्या हो जाएगा हमारे पास, यही एन कोऑर्डिनेट का फंक्शन हो जाएगा। वैसे ही आर थ्री, आर फोर और अप टू क्या लिखेंगे हम, आर कैपिटल एन पार्टिकल है हमारे पास, ये बात आप ध्यान रखें, कैपिटल एन पार्टिकल तो आर कैपिटल एन है ना, तो ये इस तरह से फंक्शन हो जाएगा। तो इनको हम कंबाइन रूप से, कंबाइन रूप से क्या लिख देते हैं हम, हमने ये लिख दिया कि आर आई वेक्टर बराबर R I is the function of Q one, Q two, Q K और क्यू एन और टी, ये हमने लिख दिया। ठीक है, ये आईथ पार्टिकल का पोजीशन है, है ना। तो वैसे ही आप फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ जो भी जिस पार्टिकल का लिखना चाहो वो इस फॉर्म में आ जाए। क्लियर है बात? हाँ, यस। ये हमारे पास, अ, आई पार्टिकल का, not I, ith particle का पोजीशन है और आई टोटल पार्टिकल कितने हमारे पास, कैपिटल एन पार्टिकल है। ठीक है, तो आई का वैल्यू वन से एन तक है, ये आप ध्यान रखेंगे। तो इसीलिए हमने D'Alembert's principle में यहाँ पे I equal to one to capital N लगाया, तो एन पार्टिकल है हमारे पास, कैपिटल एन। ठीक है, और जो जनरलाइज कोऑर्डिनेट है वो स्मॉल एन है, ये बात आप ध्यान रखोगे। क्या है कि जैसे मान लो जो भी यहाँ पर हम एन ही लेते हैं, स्मॉल एन है ना, कैपिटल एन जो है वो रिजर्व्ड है नंबर ऑफ पार्टिकल्स के लिए, स्मॉल एन किसके लिए रिजर्व्ड है, नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट्स के लिए। ठीक है, तो एक पार्टिकल के जनरलाइज कोऑर्डिनेट स्मॉल एन है, है ना, स्मॉल एन है, और हमारे पास टोटल कैपिटल एन पार्टिकल्स है, ये बात होगी। ठीक है, क्योंकि ये आगे थोड़ा थोड़ा क्या करेगा, कंफ्यूज करेगा, तो इसलिए हम इसको अभी इसको बात को खत्म कर देते हैं। ठीक है, तो हमने हर एक पार्टिकल की पोजीशन इस तरह से डिफाइन कर दी। अब मुझे क्या करना है, वर्चुअल डिस्प्लेसमेंट पता करना है। हालाँकि हमने डायग्राम मिटा दिया, तो क्या बात करते हैं कि मान लो ये इस तरह का डायग्राम था हमारे पास, ये एक मास था, फिर यहाँ पे दूसरा मास है इस तरह से, फिर वन पार्टिकल है सेकंड। तो मान लेते हैं थोड़ा सा क्या होता है, डिस्प्लेस होता है, ये आईथ पार्टिकल कह दिया हमने, आईथ पार्टिकल थोड़ा सा डिस्प्लेस हो रहा है, और वो डिस्प्लेस इस तरह से हो रहा है कि उस वो टाइम का फंक्शन नहीं है। ठीक है, क्योंकि अगर टाइम का फंक्शन होगा तो वो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगी, रियल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगी।
और इसको हमने क्या लिखना पड़ेगा, डी आर वेक्टर लिखना पड़ेगा, ठीक है। रियल डिस्प्लेसमेंट आपको दिखेगी, लेकिन हमारी जो पूरी थ्योरी है जो अब तक हमने पढ़ी है वो इसके ऊपर बेस्ड है कि हम टाइम को फ्रीज कर रहे हैं। ये, ये आपका टाइम का फंक्शन नहीं है, जो वर्चुअल डिस्प्लेसमेंट है ये आपका टाइम का फंक्शन नहीं है, टाइम को, अ, एक्सप्लिसिट फंक्शन नहीं है, है ना। तो टाइम को फ्रीज करें मतलब इस तरह के डिस्प्लेसमेंट्स हैं जो आपको दिख नहीं रहे, स्टिल हो रहे हैं, है ना। तब क्या, ये इसके ऊपर बेस्ड है थ्योरी, ठीक है। तो अब यहाँ से अगर मैं ये वर्चुअल डिस्प्लेसमेंट निकालना चाहूँ आईथ पार्टिकल का, तो वो किस किस का फंक्शन होगा, इस इन्हीं का ही तो फंक्शन होगा, है ना। तो ये इसका अगर मैं डेल्टा आ रहा है, ये क्या है इसका एक्चुअली एक डेरिवेटिव है, है ना। तो इसका अगर मैं डेरिवेटिव करूँ तो क्या आएगा, डेल आर आई अपॉन में पहले क्यू वन के रिस्पेक्ट में कैसे चेंज हो रहा है, इनटू में डेल्टा क्यू वन प्लस में डेल आर आई अपॉन में del Q two delta Q two, है ना, प्लस में और अप टू ये आपका एन के लिए आ जाएगा, del R I over del Q N into delta Q N. फिर उसके बाद आपका ध्यान रहे, ध्यान रहे टी नहीं आएगा, क्यों, ये जो आपका वर्चुअल डिस्प्लेसमेंट है वो टाइम का एक्सप्लिसिट फंक्शन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट टर्म नहीं आएगी, ठीक है। तो टाइम के रिस्पेक्ट में जो डेरिवेटिव होगा वो जीरो होगा, है ना। ये जो पोजीशन है देखो लास्ट टर्म क्या आएगी आपकी actually, del R I over del T, है ना, और डेल, डेल, अ, एक minute, del T upon yes del T, ये आपकी लास्ट टर्म आएगी। लेकिन ये जो पोजीशन है, ये जो पोजीशन आ रही वो टाइम का एक्सप्लिसिट फंक्शन नहीं होगी। कौन सी पोजीशन, ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये एक्सप्लिसिट फंक्शन नहीं होगी, तो इसलिए इसको हम जीरो कर देंगे, है ना, ये लास्ट टर्म जीरो होगी। तो बात ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। हाँ, इसको हम कंबाइंड रूप से क्या लिख सकते हैं, हम इसको समेशन की फॉर्म में ले आएँगे, ठीक है। समेशन क्या लेंगे हम, समेशन ओवर, अ, आई हम यूज कर चुके हैं, तो हम क्या यूज करेंगे, के यूज करेंगे, K equal to one to small N. ये आप ध्यान रखें, यहाँ कैपिटल एन है, यहाँ स्मॉल एन है, तो ये आ जाएगा del R I over del Q K और डेल्टा क्यू के। क्लियर है बात, डेल आर आई और del Q K into delta Q K, ये हमारे पास क्या आ गई, वर्चुअल डिस्प्लेसमेंट आ गई, ठीक है बात। यहाँ तक हमारा काम होगा। अब हम क्या करेंगे, इसको हम कह देते हैं इक्वेशन वन कह देते हैं, इसको हम कह देते हैं इक्वेशन नंबर टू कह देते हैं, इसको टू कह देंगे, इसको थ्री कह देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, इक्वेशन थ्री का वैल्यू हम इस इक्वेशन वन में पुट करेंगे, क्योंकि इसी को यूज करके हम लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन निकालेंगे। तो इस इक्वेशन थ्री का वैल्यू अगर मैं वन में पुट करता हूं तो मेरे पास क्या आ जाता है, summation over I equal to one to capital N, ठीक है। एक टर्म मेरे पास क्या आएगी, देखो F I, F I vector dot, एक काम करते हैं, इनको हम अलग-अलग करके सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। इस इक्वेशन वन में पहले हम ये इंटू ये इसको सॉल्व कर लेते हैं, फिर हम ये इंटू ये इसको अलग से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। फिर हम बाद में माइनस कर देंगे। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये लंबा सारा एक्सप्रेशन बनने वाला है। तो पहले मैं ये इंटू ये इसको सॉल्व करने वाला हूँ, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, एफ आई वेक्टर, फिर dot dot delta R I, तो डेल्टा आर आई का वैल्यू ये आ जाएगा, dot summation over K equal to one to small N del R I over del Q K into delta Q K, ये आ गया। यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से मैं क्या, ये किसके बराबर है, summation over I equal to one to capital N F I dot delta R I, इसके बराबर है, ठीक है, ये इसके बराबर चल रहा है। तो यहाँ पर मैं क्या कर लूँ, इस, अ, ये समेशन इनको हम इंटरचेंज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो summation over K equal to one to small N मैंने बाहर ले लिया। ये जो आई है क्या होगा, summation over I equal to one to capital N F I dot del R I over del Q K, है ना। ये आपका देखो आई आई वाला जो टर्म है वो हमने अंदर ले लिया, इनटू क्या आ गया हमारे पास, डेल्टा क्यू के, ठीक है, डेल्टा क्यू के बाहर ले लिया हमने। इसको मैं लिखना चाहता हूँ, क्या लिखना चाहता हूँ, summation over K equal to one to small N, इसको मैं जी के लिखना चाहता हूँ और इनटू डेल्टा क्यू के, ठीक है, इसको मैंने जी के लिख दिया। तो क्या लिख सकते हैं, आ, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं साइड में, क्योंकि इनको हम बार-बार यूज़ करेंगे। क्या लिख देता हूँ मैं कि हमारे पास जो जी के है, जो हमने डिफाइन किया है, क्या डिफाइन किया है, आ, एक बात ध्यान रहे कि ये जो जी के है, है ना, वो, आ, इस डॉट प्रोडक्ट से आया है, है ना, तो ये एक स्केलर क्वांटिटी होगा। तो यस, जी के हमारे पास क्या आ जाएगा, F I vector dot del R I over del Q K और summation over I equal to one to capital N. इस जी के को हम कहते हैं जनरलाइज्ड फोर्स। क्या कहते हैं, जनरलाइज्ड फोर्स। इस जी के को हम जनरलाइज्ड फोर्स कहते हैं, ठीक है। कैसे, देखो ये आपके पास क्या है, अ, यहाँ देख लेते हैं, ये आपके पास एक कोऑर्डिनेट है, पोजीशन है, और डिवाइड बाय ये भी एक कोऑर्डिनेट है ना, पोजीशन। तो अगर ये मैं इसको पोजीशन मानूं, है ना, तो इसका डायमेंशन मीटर का हो जाएगा, इसको पोजीशन माने डायमेंशन मीटर का हो जाएगा। हालाँकि इसका डायमेंशन जरूरी नहीं मीटर ही हो, है ना, ये कोऑर्डिनेट है, जनरलाइज कोऑर्डिनेट है, ये थीटा भी हो सकता है, ये फाई भी हो सकता है, जरूरी नहीं इसकी डायमेंशन मीटर हो। तो ये मान लेते हैं मीटर है तो ये कैंसिल हो जाएँगे, तो ये आपका क्या बचेगा, सिर्फ फोर्स बचेगा। तो इसका डायमेंशन, अ, फोर्स का है, कब, जब आपका जनरलाइज कोऑर्डिनेट का डायमेंशन फोर्स का है, ठीक है, हाँ, तो इसको हम जनरलाइज फोर्स कहेंगे। हाँ, लेकिन ध्यान रहे जरूरी नहीं कि इस जनरलाइज फोर्स का डायमेंशन जो है वो फोर्स का ही हो, वो न्यूटन ही हो, ये जरूरी नहीं है। लेकिन, लेकिन G K dot delta Q K इसका डायमेंशन हमेशा वर्क का आएगा।
इसका डायमेंशन हमेशा वर्क आएगा, ये फॉर श्योर है हमारे पास। क्या? क्योंकि देखो ये जी के है ना, ये डिपेंड कर रहा है कि डेल्टा क्यू के क्या है, not delta Q के, ये क्यू के क्या है आपका, ये जी के इस बात के ऊपर डिपेंड कर रहा है। ये क्योंकि अगर आपका सपोज that theta है तो इसका डायमेंशन अलग होगा, इसका डायमेंशन आपका न्यूटन नहीं आएगा, समझ पा रहे हो? फोर्स का जरूरी नहीं आएगा। लेकिन इस जीके को हम जनरलाइज फोर्स कहते हैं, generalise force corresponding to this generalise coordinate. Clear है बात? हाँ हाँ, लेकिन इसका जो डायमेंशन है, इस मल्टीप्लिकेशन का डायमेंशन, वो आपके पास वर्क आएगा। क्यों? क्योंकि ये डायमेंशन वाइज कैंसिल हो जाएंगे तो एफ इंटू are आ गया जो है ना, जो हमारे पास वर्क आएगा। इतनी बात हुई। इसको मैं कह देता हूँ इक्वेशन नंबर कहाँ तक बोल दिया हमने, थ्री तक, ये फोर हो गई। तो हमारे पास फोर्थ इक्वेशन क्या आई है कि summation over I equal to one to capital N F I dot delta R I बराबर कितना है हमारे पास, summation over K equal to one to small N G K delta Q K. ये हमारे पास आया अब तक। अब हम आगे का काम करते हैं, ये हमने इसको डॉट ये, ये सॉल्व कर लिया। अब क्या करते हैं, ये डॉट ये, ये सॉल्व करते हैं, है ना। तो नाउ क्या लिख दें हम, summation over I equal to one to capital N P I vector dot delta R I vector. इसका वैल्यू क्या आएगा देखो, इसका वैल्यू इसके लिए ये जो पी आई है ये क्या है, पी आई मोमेंटम, एक मिनट ये डॉट अभी पी आई डॉट है ना, मोमेंटम का टाइम डेरिवेटिव, ठीक है। तो अगर मैं मान लेता हूं कि जो आईथ पार्टिकल है उसका मास मैंने मान लिया एम मान लिया, आईथ पार्टिकल का मास एम मान लिया, एम आई मान लेते हैं, एम आई उसका मास है, है ना। तो आईथ पार्टिकल का मास मैंने एम आई मान लिया और आईथ पार्टिकल का जो पोजीशन है वो क्या हो गया, आर आई हो गया। तो इसका वैल्यू क्या आएगा देखो, summation over I equal to one to capital N, इसका क्या ऐसा आएगा, D over D T of M I R I dot vector, ठीक है। ये मोमेंटम हो गया, mass into velocity, R I dot क्या हो जाएगा, वेलोसिटी हो जाएगा, ये हमारे पास क्लियर है। डॉट डेल्टा आर आई का वैल्यू क्या है, ये रहा, तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, summation over K equal to one to small N del R I over del Q K into delta Q K, ये हमारे पास आ गया, ठीक है। अब देखो क्या करते हैं हम, इसको हम ऐसा कैसा रखते हैं, इसको हम ऐसा कैसा रख लेंगे, ठीक है। अ, इसको हम आई को अंदर ले आते हैं, है ना, क्योंकि आई वाली टर्म हम एक साइड कर लेते हैं और के वाली टर्म एक साइड कर लेते हैं ना। तो क्या करते हैं कि summation over K equal to one to small N, K हमने बाहर ले लिया समेशन वाला, ये हम एक कर लेते हैं, इसको मिला देते हैं। तो क्या आएगा, D over D T of M I और आर आई डॉट, है ना, ठीक है, डॉट है भी साथ में, हाँ, और डॉट प्रोडक्ट किसके साथ है इसका, del R I over del Q K, और साथ में क्या आएगा हमारे पास, एक मिनट, यहाँ समेशन ओवर आई भी है, ध्यान से भाई, summation over K equal to one to small N, है ना, और summation over I equal to one to capital N, है ना। ये हमने एक साइड कर लिया, और इनटू क्या आ जाएगा हमारे पास, डेल्टा क्यू के। ठीक है, क्लियर है बात। मतलब एक फैशन है हमारे पास, एक पर्टिकुलर फैशन है जिसमें हमने इस चीज़ों को लिखना होता है। हाँ, अब इसकी बात करते हैं, ये क्या है, ये क्या होगा। देखो मैं इन दोनों को कंबाइन करना चाहता हूँ, कैसे करते हैं देखना। अगर मैं ऐसा करूँ, क्या करूँ कि डी ओवर डी टी दोनों को कंबाइन कर देते हैं। कैसे करेंगे कि M I R I dot, ठीक है, और इसका मैं साथ में क्या ले लूँ, dot with del R I over del Q K, दोनों का साथ में अगर मैं टाइम डेरिवेटिव करूँ तो ये u है, ये v है, तो u into we से क्या हो जाएगा, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा। तो हमारे पास टर्म क्या है कि देखो एम आई, एक मिनट, एम आई पहली टर्म क्या आएगी, इसको डेरिवेटिव कर दो, इसको ऐसा कैसा छोड़ दो, तो क्या आएगी M I R I double dot, है ना, M I R I double dot, मतलब टाइम डेरिवेटिव इसका हो गया। फिर डॉट हमारे पास क्या आ जाएगा, ये ऐसा कैसा del R I over del Q K, ऐसी कैसी टर्म आ गई, है ना। एक्चुअली समेशन ओवर आई भी लेना चाहिए मुझे, है ना, summation over I, but it's okay for ith particle हम ये ऐसा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। फिर हालाँकि ले लो, लेना ज़्यादा बेटर रहेगा तो ले लेते हैं भाई, summation over I equal to one to capital N, है ना, सभी का हमने सम ले लिया है। तो ये आया हमारे पास फर्स्ट टर्म। सेकेंड टर्म में क्या आ जाएगा हमारे पास, प्लस का, इसको छोड़ देते हैं, इसका कर देते हैं, तो क्या आएगा M I R I dot dot D over D T of del R I over del Q K, सही बात है ना। अब देखो हमारे पास क्या है, क्या हमारे पास ये है, ये है या नहीं है, ये है या नहीं है। देखो एक मिनट, इसको मैंने डेरिवेटिव कर ही दिया, अगर मैं इसका डेरिवेटिव ना करूं, देखो क्या ये ये नहीं है D over D T of M I R I dot, ये यही तो है, यही तो है। तो ये हमारे पास ये टर्म है, है ना, तो ये टर्म है, तो इसको हम, इसको हम किसके बराबर लिख सकते हैं, ये माइनस ये लिख सकते हैं ना। तो उस टर्म को हम क्या लिख देंगे, आ, ये माइनस ये, है ना। तो यहाँ से, अ, स्पेस, स्पेस ले लेते हैं, चलो, क्योंकि ये हमारे काम का नहीं है, आ, काम का तो आएगा भाई, एक मिनट, एक बार नीचे लिखते हैं नेक्स्ट लाइन। तो क्या आएगा, summation over I equal to one to capital N, है ना, और क्या है P I dot dot delta R I, है ना। इसका वैल्यू क्या आ जाएगा हमारे पास, ये माइनस ये, तो समेशन ओवर के बाहर चल रहा है भाई, summation over K equal to one to small N, फिर क्या आएगा summation over I equal to one to capital N, ये क्या आएगा हमारे पास D over D T of M I R I dot, ठीक है, डॉट हमारे पास क्या है del R I over del Q K, ये आ गया। फिर माइनस ये, तो माइनस क्या आ गया, देखो ये समेशन ओवर आई इसके ऊपर भी है, तो क्या आ जाएगा M I R I dot dot D over D T of del R I over del Q K, ठीक है। अब ये जो समेशन है ये इसके ऊपर भी है, है ना, एक मिनट ध्यान रखें, ये हमने ये ब्रैकेट क्लोज किया है और ये जो ब्रैकेट है वो इसके ऊपर है, है ना। इसका मतलब क्या है, ये जो समेशन ओवर आई है जो इसके ऊपर भी है, ये समेशन ओवर आई ये इसके ऊपर भी है, इसलिए ये हमने बीच वाला ब्रैकेट लगाया है, है ना। और साथ में क्या आ जाएगा हमारे पास डेल्टा क्यू के जो चल रहा है, ठीक है। इतना बात हुआ। अब हम क्या करेंगे, इसका वैल्यू निकालेंगे और इसका वैल्यू निकालेंगे, ठीक है, ये वैल्यू निकालेंगे और ये वैल्यू निकालेंगे, ये क्या होगा वो हमें पता करना है, ठीक है। तो इसके लिए हमें जो स्पेस चाहिए वो इसको रब कर देते हैं, टॉपिक को भी रब कर देते हैं, ये स्पेस हम यहाँ से ले लेंगे, यस। तो हमें इसका वैल्यू चाहिए और इसका वैल्यू चाहिए, है ना, इतना मामला है हमारा। सबसे पहले हम इसका निकालने की कोशिश करते हैं, क्या है कि d over d t of del R I over del Q K, ठीक है। इसको मैं लिखना चाहूंगा क्या कि ध्यान से सुनो कि चाहे इस आर आई का आप पहले क्यू के के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दो और फिर आप टोटल टाइम डेरिवेटिव करो, या फिर पहले टोटल टाइम डेरिवेटिव करो फिर क्यू के के रिस्पेक्ट में करो, बात एक ही है, ठीक है। नहीं मान रहे, चलो प्रूव कर देते हैं, देखो अभी मना देते हैं। ये हमारे पास, ये हम लेके चल रहे हैं ना, और यहाँ बाहर आपके पास समेशन ओवर आई है, ये बात ध्यान रखना ना, समेशन ओवर आई है। तो यस, हम्म, हम्म, ठीक। तो क्या करते हैं हम, इसको लिखेंगे, क्या लिखेंगे कि ये जो del R I over del Q K, इसको मैं कैपिटल ए मान लेता हूँ। क्या लिख देते हैं, D over D T of capital A लिख देते हैं इसको। कोई भी ए हो गया है ना, ये कोई भी ए क्या है, कोई भी ए क्या है, देखो आर आई था हमारा, वो आर आई किसका फंक्शन था, Q one, Q two, Q K, Q N और टी, इसका फंक्शन था आर आई, है ना। तो अगर मैं आर आई का क्यू के, के के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करूं, कोई भी के ले लिया मैंने, suppose at K equal to three ले लिया, तो अगर मैं, अ, क्यू थ्री के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करूं तो यहाँ पे क्या है, क्यू थ्री है। तो देखो, तो हमारे पास क्या आएगा, क्यू थ्री के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो हमारे पास ये भी तो चेक करना पड़ेगा कि क्यू वन के रिस्पेक्ट में कैसे चेंज हो रहा है, है ना, क्यू टू के रिस्पेक्ट में, क्यू थ्री के रिस्पेक्ट, हर एक के रिस्पेक्ट में देखना पड़ेगा। जरूरी नहीं है कि, आ, ये देखो, आ, कि जो हमारे पास एक्सप्रेशन आए वो इसका इंडिपेंडेंट हो, मतलब जो भी टर्म आएगी, इसकी जो पोजीशन आएगी वो जरूरी नहीं कि क्यू थ्री से इंडिपेंडेंट हो, है ना। हो सकता है कि ये क्यू थ्री आपका suppose that, uh, R sine theta cos phi है, है ना, तो, अ, जो कि Z, uh, not R sine theta cos phi जो कि एक्स है, है ना, तो अगर हम थीटा के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करें तो स्टिल हमें थीटा आएगा, स्टिल हमें थीटा मिलेगा, है ना। तो अगर मैं इसका डेरिवेटिव करूं, टोटल टाइम डेरिवेटिव इस ए का, है ना, ए क्या होगा, स्टिल इनका फंक्शन होगा, स्टिल इनका फंक्शन होगा Q one, Q two, Q three, है ना, तो वो चीज़ वापस आ जाएगी, है ना। तो मेरा कहने का मतलब अगर हम, मैं अगर थीटा के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करूं, कोई भी मैंने थीटा मान लिया, तो स्टिल हमें थीटा मिलेगा, जरूरी नहीं कि नहीं मिलेगा, मिल सकता है, है ना। तो मैं क्या करता हूँ, इसका ए का जो ए स्टिल इनका फंक्शन होगा उसको टाइम डेरिवेटिव करता हूँ, तो क्या आएगा, देखो पहले ये जो ए है वो इसका फंक्शन है क्यू वन का, तो क्या लिख दें हम, del Q one, uh, not Q one, yes del A, del A over del Q one into, into, into Q one D Q one over D T, समझ पा रहे हो। फिर उसके बाद में del A over del Q two D Q two over D T, समझ पा रहे हो, है ना। देखो स्टिल ये जो ए है वो इन्हीं का फंक्शन आएगा, Q one, Q two, Q N, तो ये आगे चलता जाएगा, ये क्या आएगा, del A over del Q N, और ये इसको मैं क्या लिख दूँ, क्यू एन डॉट लिख दूँ, प्लस में मेरे पास क्या आएगा, ये जो ए है वो स्टिल टाइम का भी फंक्शन होगा, तो क्या लिख दें, del A over del T, है ना, और D T upon D T, उसका वैल्यू वन हो जाएगा।
इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो क्या इसको हम ऐसा लिख दें क्या, या फिर ए का वैल्यू रखें, पहले ऐसा इसको समेशन फॉर्म में लिख देते हैं। एक देखो हम आई यूज कर चुके हैं, के यूज कर चुके हैं, हम जे यूज करते हैं अब, ठीक है। तो जे यूज, क्योंकि देखो ये ए है ना वो उसमें के आएगा, तो इसलिए मैं जे यूज करना चाहता हूँ। तो summation over J equal to one to small N, N तक जा रहा है, क्या आएगा मेरे पास, del A vector over del Q J into Q J dot plus में क्या आ जाएगा del A over del T. तो ये समेशन सिर्फ इसके ऊपर है, ठीक। अब देखो अब ए वेक्टर का वैल्यू रख देते हैं। ए वेक्टर क्या है हमारे पास, del R I over del Q K, तो क्या आ जाएगा summation over J equal to one to small N, ये आ जाएगा del square R I over del Q K और डेल क्यू जे, इंटरचेंज भी कर सकते हैं, एक ही बात है। प्लस में ये क्या आ जाएगा del square R I over del Q K into del T, ये हमारे पास आ गया। इतनी बात हुई। ये किसके बराबर है, D over D T of del R I over del Q K, इसके बराबर है। अब मैंने क्या बोला था तुम्हें, क्या बोला था, बोला था कि पहले आप चाहे इसका इसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करके फिर इसके रिस्पेक्ट में कर दो, या फिर पहले इसके रिस्पेक्ट में करके फिर इसके रिस्पेक्ट में कर दो, एक ही बात है, है ना। तो मैं जो कह रहा हूं पहले मैं वो करके दिखाऊंगा तुम्हें। क्या करके दिखाऊंगा कि मैं पहले इसका टी के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर देता हूं, फिर, अ, के के क्यू के के रिस्पेक्ट में करूंगा। तो पहले टी के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो क्या ये ऐसा आएगा, del over del Q K into D over D T of R I, ये आएगा, यही तो आएगा। अब देखो ये D over D T of R I, ये क्या आएगा, आर आई डॉट, है ना, क्या आएगा R I dot, del over del Q K और आर आई डॉट, यही तो आएगा। अब आर आई डॉट हमें चाहिए, आर आई डॉट हम कहाँ से लेंगे, आर आई डॉट कहाँ से लेंगे, लेते हैं भाई, आर आई डॉट का भी पता करेंगे। ये हमने, ये हमने लिख रखा है वहाँ पे, और इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, है ना। अब ये हम रब कर देते हैं भाई, क्योंकि हमें स्पेस की नीड है। बाकी देखो थोड़ा सा लंबा है, पेशेंस रखना, है ना। यस, हमें आर आई डॉट चाहिए। आर आई डॉट कहाँ से लेंगे, देखो हमारा आर आई क्या था, ये था, यही आर आई था। तो अगर मैं आर आई डॉट निकालूं, मतलब इसका टाइम के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव निकालूं, तो क्या आएगा, del over del Q K तो बाहर है, ठीक है। पहले ये जो आर आई है उसका टोटल टाइम डेरिवेटिव देखना है, तो पहले ये पता करना पड़ेगा कि आर आई क्यू वन के रिस्पेक्ट में कैसे चेंज हो रहा है, है ना। तो क्या करेंगे, del R I over del Q one into Q one dot, मतलब D Q one over D T.
फिर उसके बाद में क्या आएगा, del R I over del Q two into Q two dot plus में ये आपके पास एन एच टर्म आ जाएगी, del R I over del Q N Q N dot plus में, प्लस में यहाँ एक टी भी है, है ना, इसमें टी भी है, तो क्या आएगा del R I over del T D T upon D T, इसका वैल्यू एक। तो ये हमारे पास आ गया। यहाँ से इसको मैं अगर समेशन फॉर्म में लिखना चाहूँ और समेशन ओवर जे ही लूंगा अब की बार भी, देखो तो ये क्या, देखो के है ऑलरेडी, तो आई हम वैसे वहाँ यूज कर रखा है तो हम समेशन ओवर जे ले लेते हैं। तो क्या आएगा del over del Q K और summation over J equal to one two one two small N del R I over del Q J और क्यू जे डॉट प्लस में क्या आ जाएगा हमारे पास del R I over del T. अब देखो इसको मैं अगर खोल दूं तो क्या आएगा, समेशन ओवर जे बाहर आ जाएगा, J equal to one two small N del R I over del, हाँ डेल स्क्वायर हो गया अब, del square R I del Q K del Q J, ठीक है। इसका देखो अब आप कहोगे कि you into we से करो, है ना। देखो एक बात ध्यान रखो कि ये जो वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी है, वेलोसिटी कोऑर्डिनेट से इंडिपेंडेंट होती है, ये आप ध्यान रखोगे। इसीलिए जो लैग्रांजियन जो आगे आएगा, हम बात कर चुके हैं उसकी, वो कोऑर्डिनेट और वेलोसिटी दोनों का फंक्शन होता है, जनरलाइज कोऑर्डिनेट और जनरलाइज वेलोसिटी, वो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होती है, है ना। किसी भी सिस्टम के लिए आ, जो कोऑर्डिनेट और वेलोसिटी एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होती है, ये बताया हुआ है ना। अगर आपको नहीं पता आप पीछे के लेक्चर जाके देख सकते हो। तो अगर मैं u into we से करता हूँ तो पहले इसका डेरिवेटिव होगा ये कांस्टेंट, प्लस में इसका डेरिवेटिव होगा क्यू के रिस्पेक्ट में, फिर ये कांस्टेंट, तो ये जो डेरिवेटिव होगा इसका वो जीरो हो जाएगा, है ना। तो सिंपली हम क्या लिख देते हैं, क्यू जे डॉट लिख देते हैं, प्लस में इसका ये डेरिवेटिव कर दो तो del square R I over del Q K del T. क्या ये वैल्यू इसके बराबर है, क्या ये वैल्यू इसके बराबर है, कह दो हाँ, है ना। तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं कि ये जो है, ये जो है वो इसके बराबर है, कह दो हाँ, लिख सकते हैं ना। तो d over D T of del R I और डेल क्यू के वो किसके बराबर है, del over del Q K into R I dot. इस आर आई डॉट को मैं क्या लिख सकता हूँ, velocity del over del Q K into V I लिख सकते हैं, वेलोसिटी लिख सकते हैं आर आई डॉट को, है ना। तो यहां से मैं एक तो मैं कंक्लूड कर देता हूं, क्या ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है वो किसके बराबर होगी, वो इसके बराबर होगी, है ना। तो एक ही रिलेशन लिख देते हैं पहले तो, ठीक है। पहले रिलेशन क्या लिख दें कि d over D T of del R I over del Q K, ठीक है, इसका वैल्यू किसके बराबर आया हमारे पास, del V I over del Q K. Clear है बात? एक रिलेशन हो गया हमारा, इसका काम हो गया। अब इसका काम करते हैं, बहुत आसान है, बहुत ही आसान है। देखो क्या है कि ये जो del R I over del Q K, del R I over del Q K, इसको मैं लिखना चाहूंगा किसकी फॉर्म में, del V I over del Q K dot की फॉर्म में, इसकी फॉर्म में लिखना चाहूंगा। अब आप कहोगे भाई कैसे लिख दिया ये, देखो या तो आप सीधा देख लो इसका टाइम डेरिवेटिव और इसका टाइम डेरिवेटिव, है ना, तो इसका टाइम डेरिवेटिव वी आई, इसका टाइम डेरिवेटिव क्यू के डॉट, है ना, और यहाँ पे सिंपली ये हो गया, है ना। अब इसको एक्सप्लेन करते हैं कि ये कैसे लिख दिया भाई, है ना। तो हम ये लेके चलेंगे और उसको इसके बराबर प्रूव कर देंगे, है ना। तो क्या करें हम, देखो ये लेके चलते हैं, तो देखो क्या करना है, del over del Q K dot V I लिखना है। वी आई हम निकाल चुके हैं भाई, हमारा काम हो चुका है। वी आई, वी आई का वैल्यू हम क्या निकाल चुके हैं, ये जो निकाला है, ये रहा, ये रहा, ये जो निकाला है, इसका वैल्यू क्या है हमारे पास, summation over J equal to one to small N del R I over del Q J और क्यू जे डॉट प्लस में del R I over del T, ये था। देखो ध्यान से सुनो, कान लगा के, क्या है, अब हम इसको अंदर ऑपरेट करें, ऑपरेट कह दो या डेरिवेटिव करेंगे, बात एक ही है। तो डेरिवेटिव करते हैं इसका, इसका करेंगे तो देखो ये तो कांस्टेंट हो जाएगा, देखो ये पोजीशन है, ये भी कोऑर्डिनेट है, तो ये वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में क्या होंगे, इनवेरिएंट, है ना, वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में ये कांस्टेंट है। फिर क्या बचा, ये बचा है, तो इसका तो डेरिवेटिव होगा भैया, इसको तो छोड़ेंगे नहीं हम। तो summation over J equal to one to small N, हमारे पास क्या आएगा, del R I over del Q J, ये तो कांस्टेंट है, इसका डेरिवेटिव कर दो भैया, del Q J dot over del Q K dot. फिर इसमें क्या है, इसमें कहीं भी वेलोसिटी है नहीं है, तो इसका क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। इसका वैल्यू क्या होगा भैया, इसका वैल्यू देखो, क्या ये आपको क्रोनेकर डेल्टा दिख रहा है, जब j बराबर k हो जाएगा या k बराबर j हो जाएगा तब तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, अदरवाइज क्या हो जाएगा, जीरो। मतलब ये वैलिड है सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ j के लिए। कौन सी पर्टिकुलर वैल्यू, जब j बराबर क्या हो जाए, k हो जाए, है ना। ये इसका वैल्यू, इसका ये इसका वैल्यू तभी आएगा जब j बराबर क्या हो जाए, k हो जाए, है ना, तभी इसका डेरिवेटिव एक आएगा, अदरवाइज क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम j बराबर k रखें तो ये हमारे पास ये समेशन है वो सिर्फ एक पर्टिकुलर k के लिए आएगा, तो समेशन क्या हो जाएगा, यहाँ से हट जाएगा, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, del R I over del Q K. कह दो हाँ कि ये इसके बराबर होता है, ये आया नहीं है, del R I over del Q K आ गया, ठीक है। तो क्या हम इसको इसके बराबर लिख सकते हैं? यस लिख सकते हैं, ऑब्वियसली लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते बताओ।
तो भैया ये इतना लंबा हम जो चल के आ रहे हैं इसकी मेहनत व्यर्थ नहीं जानी चाहिए, ठीक है। तो क्या आएगा, summation over I equal to one to capital N P I dot, है ना, और डॉट क्या है, डेल्टा आर आई जो हम लेके चल रहे हैं। इसका वैल्यू क्या आएगा, summation over K equal to one to small N, और बाहर है summation over I equal to one to capital N. भाई इंक में कमी आ रही है, हम्म? इंक में कमी आ रही है, वेयर इज द इंक, एक मिनट भाई, कोई बात नहीं, आपके हाथ में फ़ोन है, लैपटॉप है, आप स्किप कर सकते हो, हम्म, ये लग्जरी होती है भाई, लाइव क्लास में लग्जरी नहीं होती, वीडियो में लग्जरी होती है। कर लो भाई, कर लो, कर लो, स्किप कर लो। हाँ, तो ये आया हमारे पास, है ना, इनटू में क्या है ये, ये वैल्यू, तो ये क्या लिखते हैं हम, D over D T of M I, M I R I dot को मैं क्या लिख दूं, velocity V I, I th particle की वेलोसिटी, डॉट क्या है, del R I over del Q K की जगह क्या रख दें, ये रख दें del V I over del Q K, ये हमारे पास एक टर्म आ गई। फिर माइनस का हम क्या लिख दें, M I R I dot को क्या लिख दें, वी आई लिख देते हैं, ठीक है। फिर डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, D over D T of ये, तो D of D T of ये इसका वैल्यू क्या है, del V I over del Q K, ये वेक्टर है भाई, तो del V I over del Q K, ठीक है। अभी जो समेशन ओवर आई है वो दोनों के ऊपर है, इसके ऊपर भी है और इसके ऊपर भी है। तो पहला तो हमने ये ब्रैकेट लगा दिया, फिर ये ब्रैकेट लगा देते हैं, और साथ में क्या है भाई, साथ में देखो एक मिनट इसको रब कर देते हैं, साथ में क्या है हमारे पास, डेल्टा क्यू के, जो हमारा साथी है, साथ में चल रहा है भाई मजे से। यस, इसको हम क्या लिख सकते हैं कि summation over K equal to one to small N, हम्म, मैं ऐसा लिखना चाहता हूँ, कैसा कि ध्यान से देखना, del over del Q K important term है, इसको हम एक फॉर्म में बना देंगे जो हमें ज़रूरत है। Del over del Q K मैंने बाहर ले लिया, समेशन ओवर आई मैंने अंदर ले लिया, क्यों, के ही तो बाहर लिया है ना, आई तो अंदर ले सकते हैं। ये क्या आएगा, मैं ऐसा लिखना चाहता हूँ, कैसा लिख दें, कैसा लिख दें कि, अ, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, इसको ऐसा लिख दें क्या कि डी ओवर डी टी, क्या ऐसा लिख सकते हैं हम कि D over D T of Del over del Q K, हम्म, कोई दिक्कत नहीं, one by two M I V I dot V I, ठीक है, ध्यान से देखते जाना भैया, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये। हम्म, फिर एक मिनट, समेशन ओवर आई, यहाँ भी समेशन ओवर आई लेंगे हम, अब की बार तोड़ देंगे समेशन को, है ना, मतलब दोनों जगह ले लेंगे। तो क्या आएगा हमारे पास, एक और टर्म आ जाएगी del over del Q K summation over I equal to one to capital N one by two M I V I dot V I, ठीक है, और साथ में आ जाएगा डेल्टा क्यू के। अब देखो भैया ये कैसे लिख दिया भाई, ये क्या बला होगी भाई, देखो ध्यान से सुनो। अगर मैं इस टर्म का, ये जो टर्म है इस टर्म का मैं क्यू के के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करता हूँ, ठीक है, क्यू के के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करता हूँ तो मेरे पास क्या टर्म आएगी, देखो अगर मैं Q K not Q K, Q K dot भैया, डॉट भी बड़ा ही अपने आप में है, एक मिनट, ये भी डॉट है भाई, ये भी डॉट है, कहाँ गया, कहाँ गया, del R I over del Q K, del R I over del Q K dot है भाई ये, भाई एक डॉट बहुत कुछ कर देता है ये डॉट, अगर आपको नहीं दिख रहा तो बड़ा लगा देता हूँ बिंदी। हम्म, अब देखो ये डॉट है भाई, हाँ क्यू के डॉट मुझे पता चल गया, क्योंकि अगर ये कोऑर्डिनेट होता तो ये तो जीरो हो जाता सीधा ही, है ना। तो अब देखो क्यू के डॉट के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो पहले इसका होगा फिर इसका होगा, ठीक है। तो अगर मैं इस डॉट प्रोडक्ट को खोल दूं तो ये क्या आएगा मेरे पास, देखो यही मेरे पास one by two M I V I square आएगा, है ना। लेकिन, लेकिन हम ऐसा कर नहीं रहे, हम तो उस डॉट को मेंटेन किए हुए हैं। तो क्या करेंगे देखो, क्योंकि डॉट के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो वन बाई टू बाहर आ गया, ठीक है, और साथ में क्या आ गया मेरे पास एम आई वी आई। तो पहले तो इसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा, है ना, इसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा, तो क्या आएगा M I del over del Q K और वी आई आ गया, और डॉट साथ में क्या आ गया, वी आई बाहर आ गया, है ना। फिर उसके बाद में इसका इसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, अ, इसका इसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा, ये कांस्टेंट आ जाएगा, तो प्लस का क्या आ गया हमारे पास, ये वन बाई टू अंदर भी, one by two M I V I dot del V I over del Q K dot, है ना, ये डॉट है भाई। हाँ, अब देखो ये डॉट, हाँ, ए डॉट बी या बी डॉट ए, क्या दोनों सेम होते होते हैं? तो ये टर्म और ये टर्म दोनों ऐड हो जाएंगी, क्या वन बाई टू कैंसिल हो जाएंगे, और कैंसिल होके हमें ये सेम दे देंगे। देखो एम आई, एम आई, देखो दोनों को ऐसा बना लो, M I V I dot del V I over del Q K, यही तो है, ये और ये दोनों सेम टर्म है, है ना। तो ये डेरिवेटिव करने के बाद हमें ये दोनों टर्म मिलती है, तो इसका मतलब दोनों सेम है और दोनों सेम बन के ये बना देती है। डी ओवर डी टी बाहर है अभी, इसको हमने छेड़ा नहीं है, डी ओवर डी टी बाहर है। क्लियर है बात। वैसे ये वाली टर्म है, यहाँ भी हम, हाँ यहाँ हमने क्या कॉमन ले लिया, क्यू के, है ना, क्यू के बाहर ले लिया, और half M V I dot V I, इसके रिस्पेक्ट में अगर डेरिवेटिव करेंगे, एक मिनट, हाँ वो भी जीरो नहीं होता एक्चुअली, हाँ ठीक है। तो इसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आएगा, del V I over del Q, Q K, है ना, यहाँ क्यू के आ जाएगा, बस इतना ही फर्क होगा, क्यू के आ जाएगा। तो ये भी दोनों क्या है, सेम टर्म है, दिख रही है ना, सेम दिख रही है, कोई दिक्कत नहीं हमारी। हम्म, तो क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ, उम्मीद है। देखो बाकी अगर कहीं दिक्कतें हैं तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं जवाब दे दूंगा, है। तो यहाँ तक हम आ चुके हैं। क्या ये आपको काइनेटिक एनर्जी दिख रही है, क्या ये आपको हाफ एम we square दिख रहा है, दिख रहा है ना, आईथ पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी। तो आईथ पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी को मैं लिखना चाहता हूँ टी आई, ठीक है। क्या लिखना चाहता हूँ भाई, जो ध्यान रहे, जो ध्यान रखना, हमें ध्यान क्या रखना है कि ये जो है, अ, one by two M I V I square, इसका वैल्यू मैं लिखना चाहता हूँ टी आई, आईथ पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी। और अगर मैं लिखूं कि summation over I equal to one to capital N half M I V I square, ये क्या आ जाएगा, टोटल कैपिटल टी, मतलब हर पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी का समेशन, है ना। तो जितने, जितने भी पार्टिकल्स हमारे पास उन सब की काइनेटिक एनर्जी का क्या कर दो आप, समेशन कर दो, वो क्या आ जाएगा, टोटल काइनेटिक एनर्जी। तो ये हमारे पास क्या आ गई, टोटल काइनेटिक एनर्जी। यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, summation over K equal to one to small N D over D T of, of del over del Q K dot into ये क्या आ गया हमारे पास, कैपिटल टी, है ना, काइनेटिक एनर्जी। माइनस में क्या आएगा, del over del Q K, ये भी हमारे पास कैपिटल टी आ गया, और साथ में क्या बच गया, डेल्टा क्यू के, और ये इसके ऊपर है। ये हमारे पास किसके बराबर आ गया, summation over I equal to one to capital N P I dot dot delta R I आ गया। हाँ आगे बढ़ते हैं, रुकते तो हम वैसे भी नहीं है। हाँ क्या करें, क्या करें, हाँ अब चलते हैं शुरुआत में D'Alembert's principal पे। वो क्या कहता है, वो ये कहता है कि summation over I equal to one to capital N F I minus P I dot dot delta R I, उसका वैल्यू क्या था, जीरो था। इसका वैल्यू हम निकाल चुके हैं, ये रहा, ये रहा, ये हमने निकाल दिया। अब हमने इसका वैल्यू भी निकाल लिया है, तो दोनों को माइनस कर देंगे तो ये हमारे पास ये आ गया, है ना। तो D'Alembert principle का यूज करके हम कोई इक्वेशन डिराइव कर लेंगे। तो ये हमारे पास क्या आ गया कि समेशन ओवर आई, है ना, एक मिनट, ये समेशन ओवर आई हर एक का निकाला है, है ना, समेशन ओवर आई यहाँ पे है, तो पहले वो रखें या फिर पहले ये रखें, बात तो एक ही है। अ, पहले मान लो ये रख देते हैं, माइनस का वो रख देंगे तो एक ही बात है, क्योंकि यहाँ से अगर मैं माइनस बाहर लूँ, एक मिनट, यहाँ से अगर मैं माइनस बाहर लूँ तो माइनस को उधर भेज दो, तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, प्लस का आ जाएगा, ये मेरे पास माइनस का आ जाएगा, है ना। तो पहले इसको लिख देते हैं, ये लिख देते हैं, तो ये लिखे तो ये हमारे पास क्या आ गया, देखो summation over k equal to one to small n d over d t of del T over del Q k dot minus del T over del Q k, है ना, और साथ में क्या है हमारे पास डेल्टा क्यू के, ये है, माइनस का ये आ गया हमारे पास, माइनस का समेशन ओवर के है, है ना, तो क्या आ गया जी के डेल्टा क्यू के, ये समेशन ओवर के भाई इसके ऊपर है, बराबर क्या है हमारे पास जीरो। अब हम क्या लिख सकते हैं, देखो ये हमारे पास भैया लगभग पहुंच गए हम, है ना, ज़्यादा अब ज़्यादा दूर नहीं है। देखो क्या करना है कि ये जो है यहाँ से ये डेल्टा क्यू के कॉमन ले लेते हैं बाहर, तो ये क्या आएगा हमारे पास summation over k equal to one to small n d over d t of del, एक मिनट ध्यान, ये, ये सिर्फ इसके ऊपर है भाई, है ना, ये इसके ऊपर है, तो del T over del Q k dot minus del T over del Q k, है ना, माइनस का जी के और साथ में क्या है डेल्टा क्यू के बराबर जीरो। हम्म, किसी भी इक्वेशन में, किसी भी इक्वेशन में अगर ऐसा है ए इंटू बी बराबर जीरो, तो या तो ए बराबर जीरो या बी बराबर जीरो। क्या डेल्टा क्यू के बराबर जीरो हो सकता है? नहीं, क्योंकि ये हमने किया, हम मान के चल रहे हैं, हम मान के चल रहे हैं कि कुछ इस तरह के डिस्प्लेसमेंट्स हैं, कुछ इस तरह की डिस्प्लेसमेंट हैं जो वर्चुअल हैं, है ना, तो इसको हम जीरो नहीं करेंगे, है ना। ये जो है ये आपका डेल्टा, डेल्टा आर आई से आया है, तो इसको जीरो नहीं कर सकते, तो ये इसको जीरो होना पड़ेगा। तो अगर ये जीरो होगा तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं कि d over d t of del T over del Q k dot, है ना, और माइनस का del T over del Q k बराबर क्या आ जाएगा जी के। इसको हम बोलते हैं general form of Lagrange, Lagrange equation, ठीक है, इसकी जनरल लैग्रांज इक्वेशन की जनरल फॉर्म कहते हैं। जनरल फॉर्म क्यों कहते हैं? देखो, क्योंकि ये जनरलाइज्ड फोर्स की टर्म्स में है, है ना, या फिर कहें तो ये किसी एक जनरल सिस्टम के लिए है, it's not for a specific system, है ना, ये सभी सिस्टम के लिए वैलिड है, ऑल सिस्टम, ऑल सिस्टम के लिए वैलिड है। जो लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन है, जिसको हम ऑयलर्स इक्वेशन भी कहते हैं, वो इक्वेशन एक पर्टिकुलर केस के लिए अवेलेबल है, particular, uh, uh, valid, not available, particular system के लिए वैलिड है, उस सिस्टम को हम कहते हैं कंजर्वेटिव सिस्टम। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं किसकी, for conservative system, for conservative system, conservative system की बात करें तो कंजर्वेटिव सिस्टम के केस में क्या होता है कि जो सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स है उसके ऊपर लगने वाला जो फोर्स है, सिस्टम ऑफ पार्टिकल या किसी भी सिस्टम की बा-, अ, किसी भी पार्टिकल की बात करें, हर पार्टिकल के ऊपर लगने वाला जो फोर्स है उसको हम ग्रेडियंट ऑफ सम पोटेंशियल की फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक है, तो अगर मैं कंजर्वेटिव सिस्टम की बात करूं उसके अंदर हम क्या कह सकते हैं कि जो अप्लाइड जो फोर्स है वो किसके बराबर होता है, minus of some gradient of potential. ये एनर्जी है, ये एनर्जी है ना, तो ग्रेडियंट ऑफ सम पोटेंशियल की फॉर्म में लिख सकते हैं। ये किसकी बात होती है, कंजर्वेटिव सिस्टम की बात होती है, है ना। मतलब जो भी है ये लाइन इंटीग्रल को रिप्रेजेंट करता है और वो कहता है कि कंजर्वेटिव सिस्टम में आप पूरा घूम के आइए, है ना, तो इसका टोटल लाइन इंटीग्रल जीरो हो जाता है, तो इट्स, इट्स ओके, है ना। हाँ, तो ये कंजर्वेटिव सिस्टम की बात है। अगर मैं इसी इक्वेशन को कंजर्वेटिव सिस्टम के लिए लिखना चाहूँ तो हमारे पास एफ तो है नहीं, हमारे पास क्या है, जीके है। जीके क्या है, जनरलाइज्ड फोर्स। क्या है, जनरलाइज्ड फोर्स। तो अगर मैं फोर्स को ग्रेडियंट ऑफ पोटेंशियल की फॉर्म में लिख सकता हूं कंजर्वेटिव सिस्टम के लिए, तो ये जो फोर्स है जो कि क्या है, जनरलाइज्ड फोर्स है, उसको भी ग्रेडियंट ऑफ सम पोटेंशियल की फॉर्म में लिखा जाना चाहिए। ऑब्वियस सी बात है, कंजर्वेटिव सिस्टम के लिए लिखा जाना चाहिए। तो मैं क्या कह सकता हूं कि ये जो जीके है इसको भी भाई मैं minus of gradient of some potential की फॉर्म में लिखूंगा। लेकिन अब बात है कि ये जो ग्रेडियंट है, ये जो ग्रेडियंट है वो एक क्या है, फर्स्ट ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव है ना, इसका, इसका, इसका फर्स्ट ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव, और वो जो डेरिवेटिव वो किसके रिस्पेक्ट में है, पोजीशन के रिस्पेक्ट में, है ना, पोजीशन या कह दो पोजीशन के कंपोनेंट्स कह दो, है ना। तो यहाँ ये जो डेल है ना, ये जो डेल है वो अगर मैं कार्टेशियन में लिखूं तो क्या होता है, del over del x i cap, del over del y j cap plus del over del z k cap, कुछ इस तरह से होता है, है ना। तो ये यहाँ नीचे ये इसका जो कहें कि जिसके रिस्पेक्ट में जो डेरिवेटिव होता है वो, वो हमारे पास पोजीशन है, है ना, पोजीशन कंपोनेंट कह सकते हो। यहाँ पे ये डेल क्या होगा, ये डेल क्या होगा, जिस तरह से यहाँ ये, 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 अ, जो पोजीशन कोऑर्डिनेट्स है जो काम करते हैं वो काम यहाँ कौन कर रहा है, जनरलाइज केस में, जनरलाइज फोर्स के केस में ये काम कौन कर रहा है, जनरलाइज कोऑर्डिनेट। ध्यान रहे ये काम कौन कर रहा है, जनरलाइज कोऑर्डिनेट। तो ये जो ग्रेडियंट ऑफ इस पोटेंशियल की फॉर्म में हम जो लिख रहे हैं इसको, वो ग्रेडियंट वो किसका फंक्शन होगा, जनरलाइज कोऑर्डिनेट्स का फंक्शन होगा। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, minus of some gradient of generalize, generalize gradient of potential, है ना, और ये जो डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में, जनरलाइज कोऑर्डिनेट के रिस्पेक्ट में। क्लियर है बात? हाँ। ये जो v है वो है टोटल पोटेंशियल एनर्जी। V क्या है, टोटल पोटेंशियल एनर्जी, या फिर क्या है, सिस्टम की potential energy, not total, total कहना ठीक नहीं होगा, सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी है, है ना। तो ये हम जीके को लिख सकते हैं किसके लिए, एक, अ, कहें तो कंजर्वेटिव सिस्टम के लिए जीके को हम ये लिख सकते हैं। तो यहाँ से मैं अगर कंजर्वेटिव सिस्टम के लिए इस इक्वेशन की बात करूं तो इक्वेशन क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी d over d t of del T over del Q K dot minus del T over del Q K बराबर क्या आ जाएगा हमारे पास, माइनस का ये आ जाएगा। तो इसको मैं क्या लिख दूं, प्लस का ऐसे लिख देता हूं, प्लस का, प्लस का del V over del Q K इस साइड आ गया ना, बराबर जीरो। ठीक है, ये क्या बन गया हमारे पास, d over d t of del T over del Q K dot minus का डेल ओवर डेल क्यू के मैंने बाहर ले लिया, ये क्या आ गया, टी माइनस we आ गया बराबर जीरो। ठीक है, अब सुनो, ये टी माइनस we आ गया, हाँ ये यहाँ पे सिर्फ टी है, काइनेटिक एनर्जी है वो इनका फंक्शन है, वेलोसिटीज का फंक्शन है। ये जो पोटेंशियल एनर्जी है, वी जो पोटेंशियल एनर्जी है, यहाँ लिख देता हूँ वी क्या है हमारे पास, potential energy. Potential energy conservative system के लिए किसका फंक्शन होती है, सिर्फ कोऑर्डिनेट्स का। ठीक है, ध्यान रहे, पोटेंशियल एनर्जी कंजर्वेटिव सिस्टम के लिए, कंजर्वेटिव सिस्टम की बात कर रहा हूं, उसके लिए किसका फंक्शन होती है, सिर्फ कोऑर्डिनेट्स का, not the velocity. ठीक है, तो अगर इसी पोटेंशियल एनर्जी का हम वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करें, क्या, del V over del Q K dot, कौन सी वेलोसिटी, जनरलाइज्ड वेलोसिटी है ना, है ना, इसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करें वो क्या आएगा, जीरो। तो क्या यहाँ मैं एक पोटेंशियल की टर्म ऐड कर सकता हूँ ये कुछ बनाने के लिए, तो इसको मैं क्या लिख दूँ, d over d t of del over del Q K dot T minus V लिखना चाहता हूं मैं इसको। क्यों, क्योंकि पोटेंशियल है वो सिर्फ और सिर्फ कोऑर्डिनेट्स का फंक्शन है, वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, जीरो। तो माइनस का क्या आ जाएगा, del over del Q K T minus V बराबर जीरो, है ना।
यस, अब इसको मैं कैपिटल एल लिख देता हूं, तो ये इक्वेशन क्या बन जाएगी, D over D T of, of del L over del Q K dot minus का del L over del Q K बराबर जीरो। समझ पा रहे हो? इस इक्वेशन को हम कहते हैं लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन। क्या कहते हैं? लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन या फिर ऑयलर्स इक्वेशन भी कहते हैं, वेयर एल बराबर क्या है हमारे पास, टी माइनस वी। टी क्या है? टोटल काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, यहां ध्यान रखना। आई ये, ये, ये टी क्या है, समेशन ओवर आई, है ना। तो एक पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी तो ये होगी, समेशन का मतलब सभी पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी को क्या करना है, ऐड करना, वो क्या हो जाएगी आपके पास, टोटल काइनेटिक एनर्जी माइनस उस सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी, तो वो किसके बराबर होता है, लेग्रांजियन के। और यही लेग्रांजियन किसका फंक्शन होता है, वो होता है क्यू के, क्यू के डॉट और पॉसिबली टाइम, पॉसिबली टाइम, ये अलग सिस्टम है ना। तो ये जो काइनेटिक एनर्जी वो वेलोसिटीज का फंक्शन, कोऑर्डिनेट्स का भी हो सकती है, और ये पोटेंशियल किसका होगा, कोऑर्डिनेट्स का फंक्शन होगा, है ना। हाँ, तो क्लियर है। तो ये लेग्रांजियन आपके इनका फंक्शन हो जाएगा। लेग्रांजियन को हम क्या डिफाइन करते हैं, kinetic energy minus potential energy. ये जो इक्वेशन है इसको हम लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन कहते हैं। ये इक्वेशन अलग-अलग वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देती है चुटकियों में, ठीक है, अलग-अलग। और प्रॉब्लम्स भी इतनी सिंपल नहीं है, मतलब ये वो प्रॉब्लम्स है जिनको न्यूटन इक्वेशन से या न्यूटन अप्रोच से सॉल्व करना बहुत मुश्किल है, है ना। वो, वो प्रॉब्लम भी यहाँ इस इक्वेशन से सॉल्व हो जाती है। और ध्यान रहे ये इक्वेशन सभी सिस्टम के लिए नहीं है, ये इक्वेशन सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, कंजर्वेटिव सिस्टम के लिए, ठीक है, कंजर्वेटिव सिस्टम के लिए ये इक्वेशन वैलिड है। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट क्लास में इसकी एप्लीकेशंस की बात करेंगे, अलग-अलग कौन-कौन सी एप्लीकेशंस हैं। Thank you.